दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा प्रदेश चुनावी मोड़ में आ रहा है। अभी एक चुनाव बीता नहीं, यानी कि लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ ही है कि विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हैं, क्योंकि हरियाणा के अंदर अक्टूबर नवंबर के अंदर विधानसभा का चुनाव ड्यू है। हरियाणा की अगली सरकार बननी है और चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी तैयारियों पर हैं। चाहे कांग्रेस है, कांग्रेस ने राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में अभी तीन दिन पहले ही हरियाणा को लेकर एक बड़ी बैठक की। इंडियन नेशनल लोकदल हो, जननायक जनता पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो, सभी अपने काम में लगे हैं। भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है तो बीजेपी के पास काम और पार्टियों से थोड़ा सा ज्यादा है। भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी चुनौती ये है कि अपनी सत्ता को कायम कैसे रखा जाए। भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौती ये है कि हरियाणा में हैट्रिक लगाई जाए तो कैसे लगाई जाए, क्योंकि आज तक हरियाणा के अंदर किसी भी पार्टी की हैट्रिक नहीं लगी। लगातार दो टर्म तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी कर चुके, लगातार दूसरी टर्म भारतीय जनता पार्टी की भी चल रही है। लेकिन बीजेपी का प्रयास है कि जैसे सेंटर में हैट्रिक लग गई, भले ही बैसाखियों के सहारे लगी, हरियाणा के अंदर कैसे कोई जुगाड़ लगाया जाए कि हरियाणा में भी हैट्रिक लगे। तो इस सब को लेकर amit shah थे कल शनिवार को पंचकुला में चौधरी देवीलाल स्टेडियम के अंदर हरियाणा के लगभग पांच हजार प्रतिनिधियों के साथ amit shah ने सीधा संवाद किया और उस संवाद के दौरान एक बात सामने निकल करके आई कि nayab singh saini हरियाणा का अगला फेस भी होंगे। जो आजकल के मुख्यमंत्री हैं, जिन्हें रिप्लेस किया गया मुख्यमंत्री मनोहर लाल के स्थान पर, वो हरियाणा का चेहरा भी होंगे। मैं आपसे दो विषयों पर बात करूंगा दोस्तों इसमें। पहला तो ये कि कल जो amit shah पहुंचे थे पंचकुला के अंदर, उनकी अगवानी मुख्य रूप से मनोहर लाल खट्टर ने भी की थी। और राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं कि amit shah और मनोहर लाल खट्टर की बंद कमरे में अलग से एक बैठक हुई लगभग एक घंटा तक और इससे भी ज्यादा। और दूसरा ये कि nayab singh saini को बाद में जब amit shah मंच पर आए तो उन्होंने nayab singh saini को हरियाणा का चेहरा घोषित कर दिया, बता दिया कि nayab saini के चेहरे पर चुनाव लड़ेगी भारतीय जनता पार्टी। यानी कि अगर मनोहर लाल से जो बात हुई, कमरे के अंदर बंद कमरे में मुलाकात हुई, क्या बात हुई, ये बात तो अभी सामने बाहर निकलकर नहीं आई, लेकिन ये जरूर है कि मनोहर लाल इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है। ये संदेश फिर से अग्रेषित हो गया amit shah की तरफ से। और दूसरा, nayab singh saini को चेहरा बना रही है भारतीय जनता पार्टी, ये उन्होंने सीधे कह दिया। अब अगर मैं आपसे कहूं कि nayab saini और मनोहर लाल का रिश्ता क्या कहलाता है, तो मनोहर लाल और nayab saini को आप गुरु शागिर्द के रूप में भी गिन सकते हैं, सहयोगी तो है ही है। nayab singh saini मनोहर लाल के सबसे विश्वास पात्रों में भी गिन सकते हैं आप।
क्योंकि nayab singh saini और मनोहर लाल कभी इकट्ठे हमराह रहे हैं। हमराह तो आज भी हैं और हमराह उससे पहले भी थे जब मनोहर लाल मुख्यमंत्री और nayab saini प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए। और जब बाद में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने की बात चली तो मनोहर लाल के स्थान पर कौन हो, तो शायद नाम तो मनोहर लाल ने ही सुझाया होगा कि nayab saini ठीक रहेंगे। अब बात यह है सारी कि पुरानी बोतल में, या मैं कह दूं नई बोतल में पुरानी शराब की एक उक्ति जो है वो nayab saini और मनोहर लाल के बारे में आप सटीक मान सकते हैं। अब बड़ी बात यह कि 2024 के लिए बीजेपी की रणनीति है क्या। 2024 का भी हाल में लोकसभा चुनाव हुआ और इस लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हरियाणा में 10 में से 5 सीट मिली, 5 सीट कांग्रेस को मिल गई, 5 सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीत ली। अब बड़ी बात यह है कि पूरे देश के अंदर अगर एंटी इनकम्बेंसी थी तो उसका असर हरियाणा में भी हुआ। यहाँ तो बीजेपी फील गुड कर सकती है, लेकिन दूसरी बात यह है कि बीजेपी को हरियाणा में 5 सीट का नुकसान भी हो गया। ये सोच का विषय है, ये सोच कल जरूर बनी होगी। और राजनीतिक लोग कहते हैं कि लोकसभा चुनाव में भी टिकटों को लेकर मनोहर लाल की बातों को पूरा महत्व दिया गया, चाहे वो हिसार की सीट हो, चाहे वो सोनीपत की सीट हो, चाहे कुरुक्षेत्र पर भी मंथन तो मनोहर लाल से हुआ होगा। इन सबको लेकर भी ये है कि मनोहर लाल को पूरा वेट दिया गया, पूरा वेटेज मिला। और दूसरी बात, लोकसभा चुनाव जो लड़ा गया वो नायब और मनोहर की जोड़ी पर लड़ा गया। nayab singh saini मुख्यमंत्री और मनोहर लाल केयर टेकर मुख्यमंत्री मैं कह सकता हूं उनसे आप, और पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहे हैं कि केयर टेकर मुख्यमंत्री वो तब तो थे, आगे का पता नहीं क्या होगा। अब बात यह आ जाती है कि हरियाणा के लिए भारतीय जनता पार्टी का खाका आखिर है क्या। आपसे अगले वीडियो में एक शेयर करूंगा बात किसी साथी से बात करते हुए कि 2014 में बीजेपी की रणनीति क्या थी और आज क्या होनी चाहिए। लेकिन अब जो वर्तमान की स्थिति है, भारतीय जनता पार्टी ने अब चेहरा घोषित कर दिया। अगर आप कई चुनाव देखें, पिछले कई चुनाव देख लें, मैं हरियाणा का ही बात करूं तो 2014 में हरियाणा में बीजेपी का कोई फेस नहीं था, सीटें मिली बीजेपी को 47। 2019 में भारतीय जनता पार्टी का फेस था मनोहर लाल, सीट मिली 40। और अब बीजेपी का फेस है nayab singh saini. यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने जो गैर जाट और जाट वाली जो पॉलिसी चली है उस पर वो आज भी कायम है। पहली बात तो ये यहाँ क्लियर हो जाती है कि पहले Manohar Lal part one, Manohar Lal part two और फिर बाद में पिक्चर के बीच में इंटरवल के दौरान मनोहर लाल को चेंज करके nayab singh saini लाए गए और अब nayab singh saini के नाम पर चुनाव की बात चल रही है। हरियाणा के अंदर लगभग 30% ओबीसी मतदाता की संख्या मानी जाती है और इस लिहाज से सबसे बड़ा वर्ग बन गया। लेकिन ओबीसी के अंदर लगभग 35 से ज़्यादा कास्ट आती हैं, 35 से ज़्यादा।
और जिसका प्रतिनिधित्व nayab singh saini करते हैं, सैनी समाज, उसकी वोट हरियाणा में लगभग दो परसेंट है, लगभग दो परसेंट। लेकिन ओबीसी के चेहरे के नाम पर अगर चुनाव आता है तो फिर ओबीसी की संख्या मैंने आपको बताया लगभग तीस परसेंट है। अगर आप हरियाणा में ओबीसी में लें तो उसके अंदर सैनी समाज हुआ, उसके अंदर पांचाल समाज हुआ, उसके अंदर विश्वकर्मा समाज हुआ, उसके अंदर बघेल समाज हुआ, उसके अंदर तमाम कास्ट आती हैं, प्रजापत समाज हुआ, तमाम कास्ट आती हैं। ये पिछली बार जो चेहरा मनोहर लाल को रखा गया था 2019 में और 2014 में बिना चेहरे के लड़ते हुए मनोहर लाल को मुख्यमंत्री बनाया गया, यानी कि पंजाबी समाज को आगे करते हुए। पहला ही मौका था जब हरियाणा के अंदर किसी पंजाबी नेता को मुख्यमंत्री की कमान मिली, पहले मुख्यमंत्री बने। और अगर ओबीसी की बात करें तो nayab singh saini भी हरियाणा के पहले ही मुख्यमंत्री हैं जो ओबीसी समाज से आते हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने उन वर्गों को साधने का प्लानिंग किया कि जिन पर अभी किसी और पार्टी ने, चाहे वो कांग्रेस और चाहे फिर, क्योंकि हरियाणा में अगर देखें तो कांग्रेस की सरकार बनी या क्षेत्रीय दलों के रूप में इंडियन नेशनल लोकदल और हरियाणा विकास पार्टी की सरकार बनी। भारतीय जनता पार्टी की एंट्री 2014 में हुई। उससे पहले वही योग था, कांग्रेस होती थी या लोकदल, और फिर एक बार हरियाणा विकास पार्टी की सरकार बन गई जो हवीपा भी कांग्रेस से निकली हुई पार्टी थी। अगर ज्यादातर समय कहें तो फिर हरियाणा के अंदर जाट समाज के नेता मुख्यमंत्री रहे। बीच में जिनका नंबर लग गया वो चाहे वो बनारसी दास गुप्ता थे, चाहे राव वीरेंद्र सिंह कुछ समय मुख्यमंत्री रह गए, पंडित भगवत दयाल शर्मा बन गए, लेकिन अधिकांश समय जाट समाज के नेता यहाँ से मुख्यमंत्री रहे। अब बात आ जाती है कि nayab singh saini क्यों और नायब खिवैया तो क्या भाजपा की पार हो जाएगी नैया? आप इसे कुछ यूं माने कि लोकसभा चुनाव में तो वो करिश्मा हो नहीं पाया जिस करिश्मे की उम्मीद भारतीय जनता पार्टी को रही होगी, लेकिन फील गुड यूं कर सकते हैं कि एंटी इनकम्बेंसी थी, चलो पांच तो बचा के ले आए हम। हरियाणा का स्थिति तो कुछ ऐसी कहती थी कि ज्यादा खराब भी हो सकता है। क्या 2024 के विधानसभा चुनाव में ये जोड़ी कैसी रहेगी? 2024 के विधानसभा चुनाव में ये जोड़ी कितना कमाल कर पाएगी? मैं आपको बता दूं कि इस समय nayab singh saini फुल एक्शन में है, पूरी तरह एक्शन में है, पूरी तरह से वो इस समय एक वर्किंग मुख्यमंत्री के रूप में आपको दिख सकते हैं। तमाम प्रकार की योजनाएं बना रहे हैं। मनोहर लाल सरकार की जो योजनाएं जिन पर कहीं ना कहीं सवालिया निशान लग रहा था, उनको पीछे कर रहे हैं, बैक पे ले जा रहे हैं। आप कल का देखिए कि सरपंचों को जो पावर्स दी गई तो उसको लेकर के आप मान सकते हैं कि मनोहर लाल जी के साथ तो जो मनोहर लाल जी की सरकार थी तो सरपंच खूब भिड़ंत होती रही, सिंह भिड़ते रहे, लेकिन मनोहर लाल जी माने नहीं थे सरपंचों के लिए। और अब nayab singh saini पूरी तरह मेहरबान है।
उनको वित्तीय पावर दे दी, उनको गजटेड ऑफिसर के बराबर दर्जा देते हुए कह दिया कि अब टीए डीए मिलेगा। उनके लिए गांव में अगर मुख्यमंत्री आते हैं, जो फंडिंग पाँच हज़ार की थी वो पचास हज़ार कर दी, मंत्री आता तीन हज़ार की थी तीस हज़ार कर दी, मतलब पूरे खजाने खोल दिए। रोज नौकरियां निकाली जा रही हैं, चाहे वो आवास वितरण की बात हो, मतलब पूरी तरह एक्शन में है पूरी तरह से। लेकिन nayab singh saini के साथ साथ मनोहर लाल को आगे रखा जाएगा, ये बात भी तय है। मनोहर लाल के साथ बंद कमरे में मैंने कहा कि मुलाकात हुई, क्या बात हुई, शायद दोनों ने कहा होगा ये बात किसी से ना कहना, इसलिए अभी बाहर बात बाहर नहीं आई है, लेकिन बात जरूर हुई होगी। और राजनीतिक सूत्रों में कहा जा रहा है कि मनोहर लाल बैक फेस मनोहर लाल है, nayab singh saini आगे का चेहरा है। अब बड़ा सवाल यह है कि मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किए बिना 2014 में बीजेपी मेजोरिटी ले लेती है। बीजेपी राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किए बिना मेजोरिटी ले लेती है। बीजेपी बिना मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किए मध्य प्रदेश में मेजोरिटी ले लेती है, छत्तीसगढ़ में मेजोरिटी ले लेती है, उड़ीसा में मेजोरिटी ले लेती है। लेकिन 2019 में हरियाणा में मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करके भाजपा को मेजोरिटी नहीं मिलती, बहुमत नहीं मिलता। अब 2024 में nayab singh saini को चेहरा घोषित करके उनको दूल्हा बना करके जो बारात सजेगी, वो बारात क्या सत्ता की दुल्हनिया का वर्ण करके आ जाएगी? nayab singh saini दूल्हा होंगे तो क्या बारात सही सज करके और पूरे उस लाभ लश्कर के साथ जा करके सत्ता का वर्ण कर लेगी? ये बड़ा सवाल है। वैसे आपको क्या लगता है कि nayab singh saini को मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित कर भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा? आपको क्या लगता है कि क्या हरियाणा के अंदर कोई एंटी इनकम्बेंसी भी है जिसका कहीं खामियाजा भुगतना पड़ सकता है? और आपको क्या लगता है कि चुनावी रण कैसा होगा, बीजेपी और कांग्रेस कैसा प्रदर्शन करेंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।